एक साधू देश प्रहमन के लिए पैदल निकला हुआ था। एक बार रात हो जाने पर वो किसी गाव में आनंद नाम के वक्ती के दर्वाजे पर रुका। आनंद ने साधू की खुब सेवा की दूसरे दिन आनंद ने बहुत सारे उपहर दे कर साधू को विदा किया। साधू ने आनंद के लिए प्रार्थना की भगवान करे तो दिनो दिन बढ़ता ही रहे। साधू की बात सुनकर आनंद हस पड़ा और बोला अरे महात्मा जी जो है ये भी नहीं रहने वाला साधू आनंद की ओर देखता रह गया और वहां से चला गया दो वर्ष बाद साधू फिर आनंद के घर आया और देखा कि सारा वैभव समाप्त हो गया है पता चला कि आनंद अब बगल के गाउं में एक जमीनदार के यहां नौकरी करता है साधू आनंद से मिलने गया आनंद ने अभाव में भी साधू का स्वागत किया जूपड़ी में फटी चटाई पर बिठाया खाने के लिए सूखी रोटी दी दूसरे दिन जाते समय साधू की आँखों में आसू थे साधू कहने लगा हे भगवान ये तुने क्या किया आनंद पुना हस पड़ा और बोला महाराज आप क्यों दुखी हो रहे हैं महापुरुशों ने कहा है कि भगवान इंसान को जिस हाल में रखे इंसान को उसका धन्यवाद करके खुश रहना चाहिए समय सदा बदलता रहता है और सुनो ये भी नहीं रहने वाला साधू मन ही मन सोचने लगा मैं तो केवल भेश से साधू हूँ सच्चा साधू तो तू ही है आनंद कुछ वर्ष बाद साधू फिर यात्रा पर निकला और आनंद से मिला तो देखकर हैरान रह गया कि आनंद अब तो जमीनदारों का जमीनदार बन गया है मालूम हुआ कि जिस जमीनदार के इहां आनंद नौकरी करता था वो संतान वीहीन था मरते समय वो अपनी सारी जायदाद आनंद को दे गया साधू ने आनंद से कहा अच्छा हुआ वो जमाना गुजर गया भगवान करे अब तू ऐसा ही बना रहे ये सुनकर आनंद फिर हंस पड़ा और कहने लगा महराज अभी भी आपकी नादानी बनी हुई है साधू ने पूछा क्या ये भी नहीं रहने वाला आनंद ने उतर दिया हाँ या तो ये चला जाएगा या पिर इसको अपना मानने वाला ही चला जाएगा कुछ भी रहने वाला नहीं है और अगर शाश्वत कुछ है तो वो है परमात्मा और उस परमात्मा की अंश आत्मा आनंद की बात को साधू ने गोर से सुना और चला गया साधू कई साल बाद फिर लाटता है तो देखता है कि आनंद का महल तो है किन्तू कबूतर उसमें गुटरगू कर रहे है और आनंद का देहांत हो गया है बेटिया अपने अपने घर चली गई बुड़ी पतनी कोने में पड़ी है साधू कहता है अरे इंसान तो किस बात का अभिमान करता है क्यों इतराता है यहां कुछ भी टिकने वाला नहीं है दुख या सुख कुछ भी सदा नहीं रहता तु सोचता है पड़ोसी मुसीबत में है और मैं मौज में हूँ लेकिन सुन ना मौज रहेगी और ना ही मुसीबत सच्चे इंसान वे हैं जो हर हाल में खुश रहते हैं, मिल गया माल तो उस माल में खुश रहते हैं, और हो गए बेहाल तो उस हाल में खुश रहते हैं, साधू कहने लगा, धन्य है आनंद तेरा सत्सन, और धन्य है तुम्हारे सत्गुरू, मैं तो जूटा साधू हूँ, असली फगेरी तो तेरी ज आखिर में ये भी नहीं रहेगा खूबी और खामी दोनों ही होती है हर इनसान में जो तराशता है उसे खूबी नजर आती है और जो तलाशता है उसे खामी नजर आती है